पर हुई CBI की कार्रवाई को लेकर राजनीती गर्मा गई है RJD समर्थकों ने सुबह से राबडी आवास के बाहर डेरा डालना शुरू कर दिया तो उधर बयान बाजी भी शुरू हो गई सोशल मीडिया से सवाल उठाए जाने लगे कार्रवाई को लेकर जाती है जनगणना को जोड़ा गया हाला कि इस मसले पर जेडी उस संभल कर बोल रही है तो बीजेपी CBI को स्वतंत्र एजेंसी बता रही है और अपना काम पूरा कर रही है CBI कार्रवाई को लेकर गर्माई राजनीती RJD ने कहा लालू या दव जुकेगा नहीं एक्शन के पीछे जाती है जनगणना CBI का एक और शिकंजा लालू फैमिली पर कसा गया है लेकिन RJD का दावा है कि बीजेपी के सामने लालू जुकेंगे नहीं CBI की कार्रवाई की खबर जैसे ही समर्थकों का हुजूम राबडी आवास की ओर दोड़ा नारे बाजी होने लगी और इस कार्रवाई को सियासी साजिश रे जोड़ा जाने लगा लालू जी के वक्त से लेकर के जब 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 जानुभार की राजनीत शुरू हुई समबाद बिहार के बाकी दलों तक भी पहुचा साथ आने लगे तो इतना टर कि आपने फिर से एक बार एक मड़ी हुई चिरियां को जिन्दा करके फिर से उस तोते को आपने घर पे बिठा दिया अगर आप बेदाग होंगे तो कोई दढ़ने की ज़ुड़त नहीं है लेकिन अगर काम के बदले आना आज नोकड़ी के बदले जमीन तो ये विशे तो पहले से है यही नहीं कारवाई को लेकर आरजेडी के एक ट्वीट ने माहौल को और गर्मा दिया आरजेडी ने लिखा तोते और तोते के अब्बा जातिगत जनगणना तो होकर रहेगी हमनी यह भी किए हटे हमारे निरजी ने भी हमारे पार्टी की लोगों ने वी किया ता हम तो और पॉसे नेतवा ने भी किया तो इसThere अपनी जाझ कर रहे है प्रक्रिया का पाट है लाउर इतने दिनों के बाद है आठ वर से भारती जन्ता पार्टी की सरकार है के इंदर में आस्तिक कहां थे आपकी सीबियाई क्या कर रही थी जब जब चुनाओ आता है जिसे विरास सबह का चुनाओ होना है एमिलसी का चुनाओ होना है तो अब वो डर गये हैं कि कहीं राज़त के जादे लोग महागडब नितीश और तेजस्वी एक दूसरे से मिले राबड़ी आवास पर सीम नितीश का शानदार स्वागत हुआ तो जेडियू के इफतार में तेज बंधूओं का गर्म जोशी से स्वागत किया गया नितीश के तेजस्वी प्रेम से बिहार के सियासी गलियारे में अटकलों का बाजार गर्म था लेकिन असल वाकिया दस दिन पहले हुआ जिसने बीजेपी नेत्रित्व के कानों में खत्रे की घंटी बजा दी थी दरसल तेजस्वी आदों ने अचानक से जातिये जनगणना पर एक प्रेस कॉन्फरेंस की और पटना से दिल्ली तक पैदल मार्च का ए बंद कमरे में दोनों के बीच बात हुई और उसके बाद से नितीश कुमार को लेकर तेजस्वी आदों के सुर बदल गए पिछले 15 दिनों से तेजस्वी आदों ने नितीश कुमार पर कोई तीखा हमला नहीं बोला तो क्या बीजेपी को यही बात खटक गई क्या यही और बीच के दिनों में जो रमजान के समय इफतार और जो नजद किया थि ज weights आर Catholics के बीच में जो तस्वीरों के जर ये सामने आई तमाम सारे लोगों के जहन में इसको लेकरों आरूझ डी के लोग जो है वो कह रहें कि इसकी परणती है कि यह जो च्छापे मारी है वो एक संकेत के तोर पे ड़ाने को लेकर इंगित किया गया है तो क्या CBI के बहाने सियासी दबाव का खेल हुआ है या फिर CBI ने पुखता सबूत जुटा कर लालू एंड फैमिली के घेरा बंदी की है ब्यूर रिपोर्ट जी मीडिया